हम जानते हैं कि चैत्य शब्द का प्रयोग बौद्ध विहारों, मठों के लिए किया जाता है, यानी कि बौद्ध मठों विहारों को ही चैत्य कहा गया था। चैत्यों की पूजा बौद्ध परंपरा रही है। ये धारणा प्रचलित है कि चैत्य शब्द की उत्पत्ति चिता शब्द से हुई है, जो संभवतः चिता से ही संबंधित था। चिता के ऊपर बनाया गया घर या स्मारक चैत्य कहलाता था, जिसका प्रयोग सामान्य रूप से धार्मिक और पवित्र स्मारकीय शिलाओं, पवित्र स्थलों के रूप में होता था। मतलब बौद्ध धर्म के पूजा स्थल को चैत्य कहा गया। बौद्ध परंपरा के अनुसार जब किसी श्रेष्ठ भिक्षु, आचार्य या प्रसिद्ध उपासक का परिनिर्वाण हो जाता है तो नदी या तालाब के किनारे या उपलब्ध भूमि पर दाह संस्कार के बाद जो अस्थियां या राख शेष रह जाता है, उसे किसी पात्र में एकत्रित करके मिट्टी में दबा दिया जाता है और उसके ऊपर स्मारक के रूप में स्तूप बना दिया जाता था। इन स्तूपों के पास स्नान करने का कुंड बना दिया जाता था ताकि श्रद्धालु लोग स्नान करके अपनी क्रिया कर सकें। डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर जी की अस्थियों पर भी बौद्ध परंपरा के अनुसार स्तूप या स्मारक बनाया गया, जिसको चैत्यभूमि कहा जाता है। जब भारत से बौद्ध धर्म को नष्ट किया गया तो जो बचे हुए बौद्ध थे उन्होंने डर के मारे इन ब्राह्मणों के धर्म को तो अपना लिया, पर बौद्ध धर्म खत्म न हुआ। स्तूप और चैत्य पूजा करने वाले बौद्धों ने उसी का छोटा रूप बनाकर अपने घरों में स्थापित कर लिया। जब ब्राह्मणवादियों ने इन्हें देखा कि इनसे कमाई हो सकती है तो इस स्तूप को शिवलिंग का नाम दे दिया। स्तूप के पास बने स्नान घर में स्नान करने की प्रक्रिया जल चढ़ाने में बदल गई। ब्राह्मणी व्यवस्था में जीवन जीने का प्रभाव बोले या फिर पुरातत्व ज्ञान का अभाव बोले, यहाँ के लोग बाग अपने घर आंगन की मान्यता में इतना चिपके हुए हैं कि सच्चाई उनके सर आंखों पर गुजर जाती है, लेकिन फिर भी इन लोगों को वास्तविकता का पता नहीं चलता। हमारे पुरखे जिस चीज़ को स्तूप कहते थे उसी को आज के लोग शिवलिंग कहते हैं। जिसे हमारे पुरखे चैत्य कहते थे उसे आज के लोग महादेव मंदिर कह रहे हैं। जिसे हमारे पुरखे स्तूप पूजा कहते थे उसे हम लोग आज लिंग पूजा कहते हैं। भारतीयों का ब्राह्मणों ने धर्मांतरण नहीं किया बल्कि नामांतरण किया है। इसलिए भारतीयों को धर्मांतरण की आवश्यकता नहीं है, नामांतरण की भी आवश्यकता है। हमारे धर्म की हर चीज को दोबारा पुराने नाम देने होंगे। अब इसे देखो, इन्हें नहीं पहचाना, मैं बता देता हूँ। ये सम्राट अशोक के पुत्र महेंद्र है। सम्राट अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार के लिए अपनी बेटी संघमित्रा और अपने बेटे महेंद्र को श्रीलंका भेजा था। लेकिन पटना के भिखना पहाड़ी मोहल्ले में लोग जिस महेंद्रनाथ बाबा की मिट्टी की मूर्ति बनाकर पूजते हैं ना, वो कोई और नहीं बल्कि सम्राट अशोक के पुत्र थेर महिंद ही थे। सम्राट अशोक ने अपने बेटे महेंद्र के लिए कृत्रिम पहाड़ बनवाया था। थेर महिंद ही बाबा महेंद्रनाथ के नाम से पूजे जाते हैं। लोग अपनी परंपरा को तो नहीं भूले, लेकिन इतिहास भूल गए। ब्राह्मण कहानियां गढ़ने और लिखने में बहुत होशियार है। अब यहीं से समझ लो कि नेपाल महामात्म्य बनारस के ही ब्राह्मण की उपज हो सकती है। नेपाल महात्म्य में ब्राह्मण और बुद्ध का शुरू में जिक्र किया है।
इस बुक में ये बात स्वीकार की गई है कि पार्वती गिरिजा वज्र योगिनी यानी तारा देवी है, कारुणिकेश्वर बुद्ध को ही ब्राह्मणों ने शिव कहा है और बुद्ध स्तूप को ही लिंग घोषित किया गया है। आप खुद ही पढ़ लो ना, स्क्रीन पर दिया हुआ है। आज के ये ब्राह्मणवादी चिलगोजे सिंधु सभ्यता से मिले लिंगनुमा पत्थर को शिवलिंग से जोड़ते हैं, पर सच्चाई ये है कि उस काल में प्रजनन के रूप में लिंग या योनि का महत्व जरूर था, लेकिन शिवलिंग का कोई साक्ष्य नहीं मिलता है। उस समय से अब तक नदी पहाड़ों से मिले किसी भी गोलाकार पत्थर को आज के शिवलिंग से जोड़ते हुए अपनी ढपली बजाना अलग बात है। लेकिन मैं आप लोगों को एक शिवलिंग की तस्वीर दिखा रहा हूँ, सामने दिख रही होगी, जो बिल्कुल ही आज की शिवलिंग से मेल खाती है। ये शिवलिंग मथुरा के पास में गोकर्णेश्वर टीले की खुदाई से मिली है। पुरातत्व ज्ञाता द्वारा इसके निर्माण का वर्ष चौथी सदी बताया गया है और ये आज भी मथुरा के संग्रहालय में रखी हुई है, जिस पर साफ शब्दों में लिखा है बुद्ध स्तूप की चौकी। लेकिन इसे लोग शिवलिंग बता रहे हैं। भाई किस वजह से बता रहे हो, थोड़ा मैं भी क्लियर करो। अब ये देखो, ये शिवलिंग दिख रहा है? नहीं, ये शिवलिंग नहीं है। ये जो मंदिर है उसमें शरद ऋतु आने पर पट बंद हो जाते हैं। अंग्रेजी महीने से नवंबर में मंदिर का पट बंद करते हुए अप्रैल महीने में फिर से इस मंदिर का पट खुलता है। तब तक इस मंदिर में स्थापित मूर्ति को नीचे तहखाने में ले जाकर रख दिया जाता है। इस मूर्ति को आज कोई भी देखकर बता सकता है कि ये पंचमुखी यानी पांच चेहरों वाले बुद्ध की अवलोकितेश्वर मूर्ति है, ना कि कोई शिवलिंग। अब ये देखो, ये है पशुपतिनाथ मंदिर जो काठमांडू नेपाल में स्थित है। पशुपतिनाथ का नाम ही वज्रयानी बौद्ध परंपरा से निकला हुआ नाम है। बौद्ध संस्कृति में पशुपति का अर्थ होता है पशु जैसी सभी प्रवृत्तियों पर विजय पाना, यानी जो भी श्रेष्ठ पुरुष पंचशील को धारण करते हुए अपने अंदर की पाशविक प्रवृत्ति वाले सभी आचरण पर काबू कर ले या अपने अंदर की सभी पाशविक काम पिपासा जैसी कुरीतियों से मुक्त हो जाए, वैसे व्यक्ति को ही पशुपतिनाथ की उपाधि से संबोधित किया जाता था। लेकिन ये क्या, आज ब्राह्मणी परंपरा में जिसको पशुपतिनाथ से जोड़कर देखा जा रहा है वो तो काम पिपासा का भंडार है। शिव के बारे में तो जानते ही होंगे, इनके कथाओं में शिव के बारे में क्या क्या कहा है, क्या क्या कथा कहानियाँ मिलती हैं। ये पशुपतिनाथ मंदिर है, इसमें मार्गदाता गौतम बुद्ध की आकृति रखी हुई है। इसमें रखी हुई आकृति चार मुख वाली है, लेकिन उस आकृति को कोई पहचान ना ले, उसी वजह से आज ब्राह्मणी धर्म के ठेकेदार लोग अपने अनुयायियों को उसे पारस पत्थर कहकर सबसे दूर रखते हैं, ताकि उस पत्थर की बनी आकृति को कोई देख ना ले। लेकिन आदि शंकर के शैव मतावलंबी अनुयायियों ने बाद में उस मंदिर को अपने कब्जे में करते हुए अपना आधिपत्य जमा लिया था, जिसका साक्ष्य आज भी उस मंदिर में बनने वाली पुजारी परंपरा को देखकर कोई भी समझ सकता है। चलो एक और पशुपतिनाथ मंदिर के बारे में बात कर लेते हैं, जो मंदसौर मध्य प्रदेश में स्थित है।
मंदसौर में काठमांडू के जैसे ही वज्रयानियों द्वारा निर्मित आठ मुख वाली गौतम बुद्ध की मूर्ति प्राप्त हुई है। स्थानीय लोगों के अनुसार सन 1940 में उदाजी नाम का धोबी सिवनी नदी में एक शिला पर कपड़े धो रहा था, लेकिन नदी की जलधारा जैसे जैसे कम होती गई वैसे वैसे वो शिला पानी से बाहर आने लगी। जब पूरे तरीके से वो शिला पानी से बाहर आ गई तो वहाँ के ब्राह्मणी परंपरा के पेशेवर लोगों की भीड़ इकट्ठी हो गई। सभी लोगों ने उस शिला पर बनी आकृति को काठमांडू के पशुपतिनाथ से जोड़ते हुए पशुपतिनाथ मंदसौर की स्थापना कर दी, जबकि इस शिला पर गौतम बुद्ध की आठ मुख वाली आकृति बनी हुई है, जिसकी ऊंचाई साढ़े सात फीट है, जिसे आज कोई भी जाकर देख सकता है। आप भी देख रहे होंगे कहाँ से ये पशुपतिनाथ दिख रहे हैं। चलो आओ अब लिलौटीनाथ मंदिर के बारे में जानते हैं। लिलौटीनाथ का शिव मंदिर उत्तर प्रदेश के लखीमपुरा जिले से 9 किलोमीटर की दूरी पर शारदा नगर में स्थित है। इस मंदिर में स्थापित मूर्ति पूर्वकालीन है, लेकिन इस मंदिर की बाहरी संरचना का निर्माण अंग्रेजी काल में स्थानीय जमींदार द्वारा करवाया गया था। इस मंदिर में विराजित मूर्ति की सच्चाई ये है कि अंग्रेजी काल में कुछ लोग जमीन की खुदाई कर रहे थे, तभी जमीन के नीचे से एक गोलाकार पत्थर प्राप्त होता है जिस पर किसी की आकृति बनी हुई है। अब इस बात की जानकारी से पूरे शहर में ये चर्चा का विषय बन गई। तभी ये ब्राह्मणवादी लोग आते हैं और उस पत्थर पर बनी आकृति को काफ़ी गौर से देखते हैं और निष्कर्ष निकालते हैं कि ये मूर्ति महाभारत के काल की है, जो साक्षात शिव है। इस शिव मंदिर को मुगल काल में किसी मुगल सम्राट ने नष्ट कर दिया होगा, जिसकी वजह से उस मंदिर में विराजित शिव भगवान जमीन के अंदर दब गए होंगे। अब वहाँ के भोले वाले लोगों को क्या पता कि ये शिवलिंग नहीं, ये तथागत गौतम बुद्ध की आकृति है। आप खुद देखिए ना, स्क्रीन पर दिख रहा होगा। बताओ ये शिव है या फिर तथागत गौतम बुद्ध है। अब ये देखो इटखोली का शिव मंदिर जो झारखंड में है। इटखोली से उत्खनन में बड़ी मात्रा में बौद्धकालीन संरचना के अवशेष मिले थे। ये प्राप्त साक्ष्यों में मार्गदाता गौतम बुद्ध की छोटी छोटी आकृति से बनी हुई गोलाकार पत्थर मिला है, जिसे आज के ब्राह्मणवादी लोग शिवलिंग बताते हुए जल अभिषेक की परंपरा शुरू करते हैं और अपना पेट पाल रहे हैं। जबकि ये मार्गदाता की मूर्ति है, जिन्होंने सभी से कहा था कि आप लोग कोई कर्मकांड करते हुए मुझसे कोई चमत्कार की उम्मीद मत करना, लेकिन इटखोली के बुद्धिजीवी भारी संख्या में मिले बौद्धिक अवशेष के बाद भी कर्मकांड में लगे हुए हैं। इस मंदिर में बुद्ध की मूर्ति के साथ साथ बौद्ध स्तूप भी मिला है, जिसे आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे। मुझे कुछ कहने की जरूरत नहीं है, आप खुद देख रहे हैं इन ब्राह्मणवादियों की जाहिलियत। अब ये देखो महामंडलेश्वर मंदिर, ये बिहार में स्थित है। इस मंदिर के प्रांगण में शिवलिंग स्थापित है, जिसकी बनावट अशोक स्तंभ के जैसी है। इस स्तंभ की ऊंचाई वाले आगे के भाग पर पंचमुखी आकृति बनी हुई है। इस आकृति को महामंडलेश्वर महादेव का रूप कहा जाता है। इस आकृति की बनावट में कहीं से कहीं तक भी आपको आज के शिव की पहचान नहीं मिलेगी।
फिर भी इस परंपरा में रहकर अपना पेट पालने वाले ज्ञानी लोग अपने अंधभक्तों के अंदर दिव्य ज्ञान का प्रकाश फैलाते हुए शिवलिंग बताते नहीं थकते। इन ब्राह्मणवादियों के अनुसार ये मंदिर काफ़ी प्राचीन है, लेकिन इस मंदिर की प्राचीनता कितनी है ये नहीं बता पा रहे। इस मंदिर के आसपास काफ़ी बिखरा हुआ प्राचीन काल के साक्ष्य मिले हैं। प्राप्त सभी साक्ष्यों को पटना के संग्रहालय में आज भी देखा जा सकता है। ये कहीं से भी महादेव दिख रहे हैं? नहीं ना, ये मूर्ति तथागत गौतम बुद्ध की मूर्ति है और जिसे शिवलिंग बताया जा रहा है, जिसे महादेव बताया जा रहा है। अब ये देखो कैलाशपुरी मंदिर, ये उदयपुर शहर में स्थित है। इस कैलाशपुरी मंदिर में त्रिलोकी शिव का एक लिंग स्थापित है, जिसमें चार मुख की आकृति बनी हुई है। इस वजह से इस शिवलिंग को एक लिंगी के नाम से पूरे मेवाड़ में जाना जाता है। वर्तमान एक लिंगी मंदिर की भारी बनावट का निर्माण पंद्रहवीं शताब्दी में महाराणा रायमल ने करवाया था, लेकिन इस चार मुख वाले काले पत्थर से बनी आकृति की बनावट को पुरातत्व ज्ञाता द्वारा आठवीं शताब्दी की बताई जाती है, जो वज्रयानियों द्वारा निर्मित आकृति है। आप खुद ही देख लो ना, ये महादेव है, शिवलिंग है या फिर गौतम बुद्ध है। चलो आओ गंधेश्वर महादेव के बारे में बात कर लेते हैं। ये छत्तीसगढ़ प्रदेश में स्थित है। ये मंदिर सिरपुर नगर पुरातात्विक स्थल के रूप में काफ़ी मशहूर है। इस जगह से खुदाई में गुप्तकालीन बौद्ध साक्ष्य प्रचुर मात्रा मिलने की वजह से इस जगह का संबंध बौद्ध सभ्यता से जुड़ जाता है। सिरपुर की खुदाई में बुद्ध की मूर्तियों का जो साक्ष्य मिला है, उसमें बहुत सारा साक्ष्य बुद्ध की मूर्तियों से भी संबंधित है। आज प्राप्त सभी साक्ष्यों को स्थानीय स्तर पर एक संग्रहालय का रूप देते हुए रखा गया है। आप खुद ही देखो ना, ये महादेव है? नहीं, गौतम बुद्ध है। इन ब्राह्मणवादियों द्वारा सिरपुर में आज सबसे मुख्य गंधेश्वर महादेव का मंदिर है, जो महानदी के उत्खनन वाले स्थल पर निर्मित किया गया है। इस जगह से खुदाई में जो लिंगनुमा आकृति मिली है, उसमें मार्गदाता गौतम की आकृति बनी हुई है। फिर भी आज के शैवपंथी बोले वाले अनुयायियों को शिवलिंग बताते नहीं थकते। आज वो बात करते हैं एक और शिव मंदिर की, जो मुजफ्फरनगर बिहार में है। इस जगह का नाम चार भुजा वाली मूर्ति की वजह से प्रसिद्ध था, लेकिन आज ये मुजफ्फरनगर का स्थान रेड लाइट एरिया के कारण काफ़ी बदनाम है। कहा जाता है कि 1303 ईस्वी में मुजफ्फरनगर की बगल में तुर्की नामक स्थान से तीन फुट लंबी एक शिला मिली थी, जिसके अग्रभाग के चारों दिशाओं पर चार आकृतियां बनी थीं। इस आकृति वाली शिला को मुजफ्फरनगर के इस स्थान पर स्थापित किया गया था, जिसको शिवलिंग समझते हुए लोग अभी तक जलाभिषेक करते आ रहे हैं। लेकिन उस शिला को देखकर आज कोई भी कह सकता है ये शिवलिंग नहीं है। इस स्थान का नाम उसी चार आकृति की वजह से चतुर्भुज स्थान पड़ा था। आप देखो ना, ये शिवलिंग दिख रहा है क्या? बिल्कुल नहीं।
अब आप लोग तय करो कि आपकी ज़िंदगी में सवाल बनकर मार्गदाता गौतम बुद्ध बैठे हैं या आपके अंदर की भोलापन वाली अंधभक्ति। आज आपकी इसी अंधभक्ति वाली सोच के कारण आपके ज्ञान और भावना से खेलते हुए ये ब्राह्मणवादी काल्पनिक कहानियों में उलझाकर रखते हुए अपना पेट पाल रहे हैं और आप लोग समझ ही नहीं पा रहे हैं। भाई क्या अड़चन थी इन ब्राह्मणवादियों को बुद्ध से? बुद्ध को हिंदू समाज माफ नहीं कर सकता। आखिर क्यों? क्योंकि बुद्ध ने युवकों को सत्य और तर्क दिया, पाखंड और पाखंडियों से आज़ादी दी। बच्चे और युवक नैतिक और तर्कशील बन गए। वे बुद्ध बनने लगे तो सदियों से ब्राह्मण हित में बनाया हुआ समाज का ढांचा बिखरने लगा। बुद्ध की मान्यता ही इतनी है कि अगर बुद्ध को इनकार कर दो तो भारत की प्रतिभा शून्य हो जाती है। आज दुनिया में भारत की अगर कोई प्रतिष्ठा है तो उसमें हाथ बुद्ध का है। अगर सारा विश्व भारत को सम्मान की नज़र से देखता है तो केवल और केवल बुद्ध के कारण। आज भी भारतीय अपनी पहचान विश्व में बुद्ध और बुद्ध की धरती से कराते हैं। ब्राह्मणों के लिए बुद्ध को इनकार करना संभव नहीं था और ब्राह्मणों ने इससे बचने की तरकीब भी निकाली। तरकीब ये थी कि हिंदुओं ने बुद्ध को विष्णु का नौवां अवतार ही घोषित कर दिया और कर दिया बुद्ध के इतिहास को ही खत्म।